लंपी वाइरस ने राजस्थान में कोहराम मचाने के बाद मध्यप्रदेश में भी एंट्री कर ली है जिसको लेकर सरकार ने प्रशासन को जरूरी उपाय करने के निर्देश दिये हैं वहीं अब लंपी वाइरस से गौवन्ष को बचाने के लिए बीजेपी किसान मोर्चा भी मैदान में उतर आया है बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष विश्णुदत्त शर्मा की पहल के बाद किसान मोर्चा समेथ बीजेपी कारकरता गौवन्ष का वैक्सिनेशन करवा रही है गायों की रक्षा के लिए सरकार के साथ बीजेपी के कारकरता भी मैदान में उतर आया है बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष विडी शर्मा ने लंपी वाइरस को लेकर कहा कि मद्रदेश सरकार लंपी वाइरस ने गौवन्ष को बचाने के लिए फ्री वैक्सिनेशन करवा रही है सभी बीजेपी कारकरता किसान मोर्चा के कारकरता गौमाता की रक्षा के लिए गाउं-गाउं जाकर सहयोग करें खंडवा प्रवास के दौरन बीजेपी प्रदेश अध्यक्षु विश्नुदत शर्मा ने गणेश गौशाला जाकर गौमाता का फूजन किया अब तक में चार सो पचास गायों का वैक्सिनेशन हो चुका है गौशाला के लोग गौशा कर वैक्सिनेशन के लिए प्रेदी कर रहे हैं कि गधिक दो साला यहां की वडिipes प्रशद लगों के साथ में दिलाऊं काल्ड गौयमाता के साथ आजया है और वड़ी खुशी है कि यहां पर सभी गायों का वیक्सिनेशन हमारे नोंसाला प्रवंदलों स्विठी ने संटा करां दिया और भी प्रयास कर रहे खंडवाज लेक्पर जहां भी इस प्रकार के अश्था इसकल माँसां के वागान के दर काईओं वेक्सिनेशन उनको स्रक्षत रखने के कादमें जुटे हैं मैं गौसाला के प्रवंदन को धन्धिबाद करता हूं कि उन्हों इस प्रमियान के लिए के लिकार है मैं सबी कारिकर्टाव से पील करता हूं, समाज के लोगों से पील करता हूं, कि सम मिल करके, अपने वावन सपोस्त रक्षित रखेरे के लिए, वावाता की रक्षा के लिए हम सब लोग एक लग्सक्रे के लिए वावन मिल करके लिए। वावन मिलावट प्र्शियृ। अ प्रिक coming है वीजाओ पÍ आप देख रहे हैं दखल न्यूज